हेलो एवरिवन आप सबी लों को सौगत है हमारे यूटूब चैनल मिशन से विल इंजिरिंग में आज का हमारा टॉपिक है ग्रेट्स ओफ इस्टील बार और जिन लोगों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें औ आये चलिए डिखते है जो किस बैसिश पर क्लीज हमको क्या डिफेरेंस होता है तो हम यह बहुता है ऊब देखेंगे बार बर में लिका होता है फफाइं पाइफंड़ें लिखा होता है तो ने फिफ और वानफवान फाइट ग्रेट का होता है तो ऐसे हर्छ झान टाइप प्रापर्टीज की तो उस प्रापर्टीज के बीच पर है काथ इस को तो इल्टिस टिरिंग करते लिखनाओ इलस्ट्रेंग्क के अलॉगेशन हर बार करे अलगु वता है एल्डी tho इपता है। ज़ीतना इस्ट्रेंग्स जहां से बारके । ना सल्डेंग होता है। कि लगे सब्सक्राइब करें थेंसेल स्ट्रेंग्ट किया है तो तेंसेल इसेल उस बार की कैपसिटी होती है और आरक यूद्ट ऑर आप कितना वह बार हमारा बढ़ सकता है तो इह हमारा इस तीन की बैसिट पे हम क्या करते हैना डिफेंट टाइपस ऑफ ग्रेट्स हम आगाए आजकर जो 650 तक आज है अब 415 जो पहले यूज करते थे अब वो यूज रही होता आप 500 से ही जादा तर यूज किया आता है तो यह हम डिफरेंट टाइफ अब ग्रेट हम बताते हैं क्या होता है तो यह हमारा अग्रेट ऑफ इस्टेल्स तो यह देखिए हमारा ग्रेटंस है यह पी 415 वकाथ B, D क्या होता है मंषाक धृक्ति लीत को बलाव कि इसमें मतलब इससे जादा इसमें लख रीटरटी है तो इतनी बार आज आज आके चुके हैं, Fe 600 तक तो हर की अलग-अलग yield strength है अलग tensile strength है, elongation अलग है सबका तो हम देशे 415 है, इसकी yield strength देखिए 415 Newton per mm² ठीक है तो यह 415 के हमको represent करता है, इसकी yield strength और जो Fe है, Fe में आइरन तो यह आरन को denote करता है, और 415 जो denote करता है, वो yield strength को denote करता है तो 415 मतलब 415 Newton per mm² इसकी yield strength होए और इसकी tensile strength जो है, वो 485 Newton per mm² है और elongation 14.5%, मतलब यह 14.5% के हम एलोंगेट हो सकता है अब इसमें changes आया है, 415D बना 415D मतलब इसमें ductility आए लोग है तो ductility इसमें ज्यादा है, तो yield strength इसकी भी 415 है तो इसकी yield strength इसकी इसकी yield strength वैसे ही इसमें changes आये, tensile strength इसकी क्या होगई 500 Newton तो tensile strength इसकी 500 Newton per mm² होगई, जो 485 से बढ़के रती होगई मतलब यह हमारे से इससे ज्यादा बेटर है और इसके elongation 18%, बढ़ यह 18% elongate हो सकता है तो इससे यह थोड़ा अच्छा हुआ, अच्छा आया अब इसके बाद हमको बना FE 500 इसमें और जादा changes आये, बतलब 500 इसकी yield strength Newton per mm² में आये अब tensile strength इसकी होगई, 454 Newton per mm² और इसका elongation 12% हुआ अब इसमें 500 D आया D आपको बता है, ductility इसमें add होगे इसमें ductility इसकी जादा इसके compare में अब yield strength इसकी केतनी आगे इसकी भी 500 D होगी, 500 Newton per mm² और इसकी tensile strength होगी, 565 Newton per mm² और इसका elongation है वो 16% होगा फिर 550, उसकी 550 ही होगी, yield strength और इसका tensile exchange होगा, वो 85 Newton per mm² होगा और इसकी के elongation है, वो सिर्फ 10% है फिर next भार है, FE 550 D 550 D है, तो 550 से पाशता है कि इसकी yield distance क्या होगी हमारी 550 Newton per mm² और इसकी ductility इससे जादा होगी तो इसका tensile exchange केतनी होगी, 600 Newton per mm² और elongation 14% अब ये हमारा लास्ट बार है, जो FE 600, 600 मतलब 600 इसका yield strength हो गया और इसका tensile exchange केतनी होगी, 660 Newton पर हो इसका तो tensile exchange हमशा yield distance से जादा रहती है और इसका elongation जो है, 10% होती है ये हमारे बाद डिफेरेंट टाइप्स आफ ग्रेट्स आफ इस्टील जो अलग-अलग मतलब ये तीन के basis पे हम क्या है, इसको great को different type में बाटते हैं और इसके अलग-अलग इसका properties होती है Thank you for watching our video, please do like, share, subscribe and comment जरूर करें कोई भी doubt तो जरूर पुछे, आप सभी लोग का शुक्रिया